हेलो फ्रेंड, स्वागत है एक फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Success Platform key में। और दोस्तों आज हम बात करने वाले IBPS RRB Clerk exam 2024 के बारे में बात करने वाले कि इसमें इस बार क्या कट ऑफ रह सकता है। ठीक है, आप सभी को पता होगा कि इस बार जो है एग्ज़ाम का जो आपका है टाइमिंग जो था पहले कंपोजिट टाइम था। ठीक है, 45 मिनट पहले आपको कंपोजिट टाइम मिल रहे थे अब तक जो भी एग्ज़ाम हुआ 2014 से लेकर आपका 2023 तक। लेकिन 2024 की अगर हम बात कर रहे हैं तो 2024 में क्या है आपका ये सेक्शनल टाइमिंग फिक्स किया गया है कि आपका रीजनिंग के लिए 25 मिनट दिया जाएगा और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए 20 मिनट दिया जाएगा। 45 मिनट तो तब भी था और 45 मिनट अब भी है, लेकिन अंतर ये था कि ये कंपोजिट था, है ना। ये, ये आपका क्या था, टोटल था, कुल टाइम था। इसमें आपको करना था, आपको रीजनिंग इसी में बनाना था और न्यूमेरिकल एबिलिटी भी इसी 45 मिनट में, जिस पर आपको जितना टाइम देना था आप देकर कर सकते थे। पर इस बार क्या है आपका, आप 25 मिनट अगर मान लिया आपने 25 क्या आपने 22-23 मिनट में आपने रीजनिंग कंप्लीट कर लिया, आपके पास 2 मिनट बच भी जाते हैं, तो आप ऐसा नहीं कि आप न्यूमेरिकल एबिलिटी वाले सेक्शन में स्किप करके आ सकते हैं। ठीक है, जब तक इसकी, इसका ये 25 मिनट ये पूरा ख़त्म नहीं हो जाता आप इसमें नहीं आ सकते। या फिर अगर आपने न्यूमेरिकल एबिलिटी को चूज़ किया, जब तक ये 20 मिनट नहीं एंड होता है आप रीजनिंग में नहीं जा सकते। ठीक है, तो इस बार क्या कट ऑफ रहेगा इस पे, इस पे बात करेंगे, क्योंकि देखिए रीज़न है इस बार कट ऑफ थोड़ा लो होगा अगर हम बात करते हैं पिछले बार की कंपैरिजन करें तो। और अगर बात करते हैं पिछले बार की कंपैरिजन भी करने की अगर बात होती है तो वो हो भी नहीं सकते, क्योंकि वो पहले 45 मिनट का एक कंपोजिट टाइम पर था, है ना। 45 मिनट का वो एक कंपोजिट टाइम पर था, जो कि इस बार उसके अगर आप उससे कंपैरिजन करें तो वो पॉसिबल नहीं होगा। ठीक है, इस बार की वैकेंसी आप सभी को पता है कि पाँच हज़ार आठ सौ है और आपका जो अगस्त के सेकंड वीक में आपका जो है आपका शुरू हो रहा है पेपर, यानी कि आपका जो जिनका भी पेपर है, ठीक है, जिनका भी पेपर है 10 अगस्त को जिनका भी पेपर है वो तैयार रहिएगा, और मेंस आपका सितंबर अक्टूबर में होगा। तो अगस्त के सेकेंड वीक से पेपर स्टार्ट हो रहा है, उन लोग ध्यान देंगे। ठीक है, पहले तो आप समझ लीजिएगा कि यहाँ पे ये प्रीवियस ईयर का कट ऑफ है। ठीक है, आप आराम से इसको कुछ सेकंड के लिए आप फोल्ड कर, यहाँ पे पॉज करके देख सकते हैं कि हर स्टेट का हम बात करते हैं, हर स्टेट की अगर बात करें जनरल हो, ओबीसी, ओ डब्ल्यू, ई डब्ल्यू एस हो या एस सी एस टी हो। ठीक है, आप सभी को पता है जनरल के बाद आपका जो है थोड़ा कट ऑफ डाउन होता है, ओबीसी का इससे थोड़ा डाउन होता है, ईडब्ल्यूएस का इससे थोड़ा डाउन होता है, एससी का और इससे डाउन होता है थोड़ा आपका एसटी कैटेगरी का। ठीक है, ये एक तो कैटेगरी रिजर्वेशन पर डिपेंड करता है, दूसरा नंबर ऑफ वैकेंसीज पे भी डिपेंड करता है। ठीक है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि पहले ये 80 मार्क्स था, ठीक है, पहले ये 80 मार्क्स पे था और 45 मिनट इसके लिए टाइम मिल रहा था, है ना। 45 मिनट आपको कंपोजिट टाइम मिल रहा था, जिसमें कि आप, आप जिस सब्जेक्ट मीन्स कि जिस पर आपका अगर रीजनिंग में आपका कमांड अच्छा है तो आप रीजनिंग में हो सकता है आप थर्टी फाइव आउट ऑफ फोर्टी कर रहे थे, जिनका अगर क्वांट में बहुत अच्छा है तो वो थर्टी फाइव आउट ऑफ फोर्टी कर रहे थे। ऐसे करके स्कोर देख सकते थे कि लगभग सत्तर प्लस लोग आराम से सत्तर प्लस कर रहे थे। जब सत्तर प्लस ही कर रहे थे तो कट ऑफ तो ज़्यादा ही जाएगा, है ना। लेकिन अगर इसमें चूँकि ये टाइमिंग का यहाँ पे कोई बाउंडेशन था नहीं, ठीक है, आप इस पर पच्चीस या आप इस पर तीस मिनट देकर आप पंद्रह मिनट में आप इसको पूरा कर रहे थे, या इसको आप पंद्रह मिनट देकर इसको तीस मिनट में कर रहे थे, ये आपकी मर्जी था, आपका वहाँ चॉइस था, ठीक है। तो ये पिछले बार का ही कट ऑफ है, जैसे कि देख सकते हैं आंध्र प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश का कट ऑफ आप देख रहे होंगे। यहाँ पे कट ऑफ ये भी देख रहे होंगे अस्सी में, यहाँ देख सकते हैं जैसे छिहत्तर। अब ये लोग कहेंगे अस्सी में छिहत्तर आ कैसे सकता है, ये पॉसिबल है क्या? देखिए ये अस्सी में छिहत्तर ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ये बिल्कुल पॉसिबल क्या, अगर कोई पूछे कि ये पॉसिबल है तो नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। अब आप सोच रहे कि ये कहाँ से आया मार्क्स, ये नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है, ठीक है, नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है, ठीक। अगर सपोज करते हैं कि किन्हीं किन्होंने अगर इस सेवन सिक्सटी सेवन अटेम्प्ट किया था, मान लीजिए सिक्सटी सेवन अटेम्प्ट किया था, उनका हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी रहा, एक भी सवाल गलत नहीं रहा, मान लीजिए उनका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं रहा और सिक्सटी सेवन रहा, ठीक है, तो इसमें क्या नॉर्मलाइजेशन में इनका इनका हो सकता है कि यहाँ से नौ मार्क्स बढ़े हों, ठीक है, नौ मार्क्स बढ़े हों और जाकर छिहत्तर हुआ। ये ऐसा नहीं कि ये आपका रॉ मार्क्स है, रॉ मार्क्स आपका ये है और ये आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क्स था, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर में इस तरह का था सिनेरियो, जो कि कट ऑफ काफ़ी हाई का रीज़न था, ठीक है। तो देख सकते हैं कि अगर जनरल कैटेगरी का देखिए तो कहीं पे भी सत्तर से नीचे की बात नहीं बनता। कुछ स्टेट की बात कर लेते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं जैसे कर्नाटका हो गया, बहुत कम रहा, तेलंगाना इकसठ रहा कट ऑफ, और देख सकते हैं और कहाँ देख सकते हैं आप यहाँ पे, हाँ आंध्र प्रदेश, ये तीन जो स्टेट देख सकते हैं, जैसे कि तमिलनाडु हो गया, तमिलनाडु, कर्नाटका और आपका आंध्र प्रदेश। तो ये आपका तमिलनाडु हो गया, कर्नाटका हो गया और आंध्र प्रदेश, है ना। ये जो तीन स्टेट थे यहाँ पे कट ऑफ लो गया, हर बार कट लो जाता है यहाँ पे, तो इस बार भी ऐसा ही होगा, ठीक है, इस बार भी ऐसा ही होगा। तो इस बार क्या होगा पहले देख लीजिए, यहाँ पे समझ लीजिए बात को कि क्या करना है इस बार आपके आपको एग्जाम में, ठीक है, इस बार करना क्या एग्जाम में, ये बात आप पहले समझ लीजिए। देखिए पहले यहाँ पे समझिएगा ये कि आपका जो है पैंतालीस मिनट मिल रहा है आपको, इस बार पेपर में क्या आने वाला है ये ध्यान रखिएगा। देखिए अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं रीजनिंग पे, ठीक है, तो आइए यहाँ पे क्या कितना अटेम्प्ट करेंगे तो बात की बात करेंगे। पहले आइए रीजनिंग में क्या क्या हो सकता है, क्या क्या पूछा जा सकता है, ठीक। अगर हम बात करते हैं रीजनिंग में, है ना, तो देखिए रीजनिंग में क्या क्या पूछा जा सकता है आपका। इस बार हो सकता है आपका एक सर्कल पर, ठीक है, आठ पर्सन बैठा जाएगा, ठीक है, एट पर्सन होंगे।
ऑल जो होंगे इन होंगे, ठीक है, ऑल इन वाला सवाल आपसे पूछ लिया जाएगा। दूसरा आपका स्क्वायर पे पूछा जा सकता है, स्क्वायर पे पूछा जा सकता है, आठ परसेंट को बैठाया जाएगा, यहाँ पे भी ऑल को इन पूछ लिया जाएगा। दूसरा दो तरह का आपका पजल आ जाएगा जहाँ से आप अच्छे मार्क्स कर सकते हैं। फिर आपका यहाँ पे देखिए थर्ड जो होगा आपका आठ परसेंट जो होगा, आठ परसेंट बॉक्स पजल, ठीक है, बॉक्स पजल वाला होगा आठ परसेंट वाला, ये भी ध्यान रखिएगा, ऐसा सवाल आएगा आपका। फिर आपका आएगा लीनियर लाइन पर, अगर कोई यहाँ पे लीनियर लाइन होगा, ठीक है, जहाँ पे आपके सात परसेंट को बैठा दिए जाएंगे, सात परसेंट को इस तरह से बैठा दिए जाएंगे। इसमें हो सकता है कि इन और या आउट पूछ लिया जाए, जो कि इजी वे में रहेगा, बहुत टफ नहीं होगा, या फिर ऑल का ऑल इन पूछ दिया जाए, ऐसा भी हो सकता है। ये चार टाइप का आपका हो गया। फिर आपका जो है पांचवा टाइप जो हो सकता है अनसर्टेन, अनसर्टेन, अनसर्टेन भी आ सकता है, जहाँ पे आपका बारह परसेंट को बैठाया जा सकता है। लेकिन ये बारह अनसर्टेन वाला अगर होगा भी सवाल तो काफ़ी इजी आएगा, ठीक है, क्लर्क का पेपर है इसलिए इजी आएगा, टफ नहीं आएगा, जो कि डुएबल हो सकता है। तो आप कम से कम चार जो यहाँ से पजल आने वाले उसको चार पजल कर लीजिए, जहाँ से बीस मार्क्स आ सकते हैं। फिर यहाँ पे छठा इस तरह का सवाल आपको आ सकता है कि छठा क्या डायरेक्शन वाला आ सकता है। डायरेक्शन वाला भी इजी होता है कि आपका पाँच मीटर ईस्ट गया, फिर है ना ईस्ट गया, साउथ गया, इस तरह से आपका फिर से ईस्ट गया, फिर नॉर्थ गया, तो ऐसे वाला सवाल आपका आ सकता है, डायरेक्शन से हो गया। ब्लड रिलेशन, ठीक है, ब्लड रिलेशन से सवाल आपका बनेगा। ब्लड रिलेशन में भी आपका थर्ड जनरेशन होगा, तीन जनरेशन तक का सवाल पूछ लिया जा सकता है, जिसमें कि आपका इजी ही रहेगा, ठीक है, इजी ही रहेगा। तो ब्लड रिलेशन छठा हो गया सवाल। फिर बात करते हैं सातवां किस्सा का सवाल आ सकता है, जैसे देखिए यहाँ पे इस तरह से नंबर रहेगा दिया हुआ, इस तरह से पाँच छः जो होगा आपका नंबरिंग नंबर दिया होगा, ठीक है। अब इसको क्या है कि आपको क्या करना है, आपको इसको सवाल ऐसे पूछ लिया जाएगा कि पहला, ठीक है, सवाल इस तरह से पूछा कि इसको सभी को ऑर्डर में सजाया जाए, ठीक है, सीक्वेंस ऑर्डर में बत-, रखा जाए तो सेकंड कौन होगा, थर्ड कौन होगा, या पहला वाले में अगर सब में दो जोड़ दिया जाए तो फिर सबसे बड़ी संख्या क्या होगा, इस तरह से सवाल आपका आ सकता है, ठीक है। फिर आपका चाइनीज़ कोटिंग, चाइनीज़ कोडिंग सवाल बिल्कुल रहेगा, क्योंकि कलर का पेपर जैसे कि सवाल इस तरह से होता है कि टा ना का, इस तरह से होता है कि सी इज़ गुड, ठीक है, सी इज़ गुड वाला सवाल आता है, उसी का का लो, ठीक है, टा इज़ सी इज़ गुड ही, है ना, इज़ गुड ही। तो ऐसे चाइनीज़ कोडिंग का सवाल पाँच मार्क्स का आएगा, तो ये पाँच मार्क्स होगा जो भी इजी रहता है, ये भी पाँच मार्क्स का सवाल आएगा, ये भी इजी रहता है, ठीक है। फिर आपका जो है एक टाइप और हो सकता है क्या, जैसे कोई वर्ड दे दिया जाएगा, है ना, जैसे कैमरा एक वर्ड दे दिया जाएगा, अब इसमें क्या क्या पेयर पूछना है कि कितना पेयर बनेगा, ठीक है। तो फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, ठीक है, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड से कितना पेयर बन सकता है, ये सवाल आ सकता है। आपका मीनिंगफुल, मीनिंग जो फुल होगा ना, मीनिंगफुल आपका वर्ड से पूछ लिया जाएगा। एक कोई वर्ड दे दिया जाएगा, ठीक है, कोई लेटर दे दिया जाएगा, जैसे कि अगर कुछ ऐसा करके वर्ड दे जाए, इसमें से पूछा जाएगा आपको कितना मीनिंगफुल वर्ड बना सकते हैं, ठीक है। फिर एक सवाल लास्ट जो हो सकता है वो सिलॉक्स, ठीक है, सिलॉक सिलॉस से रह सकता है, सिलॉस से रह सकता है, जो कि सिंपल वाला रहेगा, ठीक है। अगर फ्यू वाला ओनली फ्यू भी रहा तो एक आध सवाल रहेगा, ओनली फ्यू से एक आध सवाल रहेगा, बाकी जो दो सवाल होंगे या तीन सवाल होंगे वो ईजी होंगे, ठीक है, जो डुएबल होगा, सिलॉक्स से होगा। चलिए इसके बाद अब देख लेते हैं क्वांट में, क्वांट में क्या क्या रह सकता है। देखिए सबसे पहले क्वांट की अगर हम बात करते हैं, क्वांट की अगर हम बात कर लें तो पहला तो आपका जो है सिंप्लीफिकेशन रहेगा, जो कि क्लर्क के पेपर में सबसे इजी यही सवाल होता है, पंद्रह मार्क्स का आ सकता है, दस से पंद्रह मार्क्स तक आ सकता है, ठीक है। दूसरा आपका हो सकता है रॉन्ग नंबर सीरीज, इसमें पूछता है रॉन्ग नंबर सीरीज पूछ सकता है, क्योंकि ये आपका पीओ का पेपर नहीं, जहाँ पे जो होता है कि यहाँ पे एक तो रॉन्ग नंबर सीरीज होता है, एक मिसिंग नंबर सीरीज होता है, ठीक है। तो रॉन्ग नंबर सीरीज और मिसिंग, अच्छा यहाँ पे इसको रॉन्ग नंबर सीरीज वो पीओ वाले पेपर में आएगा, यहाँ पे देख लीजिए मिसिंग नंबर सीरीज कर लीजिए, ठीक है। मिसिंग नंबर सीरीज होगा जो कि इजी होगा, जैसे दो चार छः आठ के बाद क्या आता है, इस तरह का सवाल आएगा, इसको कहते हैं मिसिंग नंबर सीरीज, ठीक है। फिर थर्ड आपका होगा डी आई आएगा, डी आई भी देखिए, डी आई का अगर हम बात करते हैं, चलिए थर्ड में अगर हम बात करते हैं डी आई का, है ना, डी आई का पूछ लें तो आपका एक टेबल बेस्ड हो सकता है, टेबल बेस्ड आपका डी आई हो सकता है जो कि इजी में रहेगा, सब में डाटा फिल रहेगा। जैसे कि अगर सपोज ये दो हज़ार, दो हज़ार आठ, दो हज़ार चार, पाँच, छः, सात, आठ, इस तरह कुछ भी इसमें डाटा फिल रहेगा, उसको आपको ऐड करके उसका परसेंटेज निकाल के, रेशियो निकाल के, एवरेज निकाल के, इस तरह से पाँच सवाल इस पर रहेगा। एक भी इस तरह से भी हो सकता है आपका कोई ग्राफ टाइप का बना रहेगा, ठीक है, इस तरह का ग्राफ टाइप का बना रहेगा, उस पर आपका डाटा रहेगा। तो एक ध्यान रखिए, एक तो इसमें दोनों रहेगा इजी, लेकिन एक जो रहेगा ना थोड़ा लेंदी टाइप का रहेगा, एक जो रहेगा लेंदी और एक होगा बहुत ही आसानी से बनेगा, तो जो इजी है उसको आप कर लीजिए, ठीक है। लेंदी वाला में से पाँच वाला में से दो तीन होता है, दो तीन करके निकल जाइए, ठीक है। तो ये हो गया आपका, आपका जो हो गया मिस, मिसिंग नंबर सीरीज हो गया, सिंप्लीफिकेशन हो गया, टेबल हो गया। अब बात हो सकता है यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे अर्थमेटिक में क्या हो सकता है, अर्थमेटिक की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए अर्थमेटिक में क्या क्या पूछ सकता है, एस आई से सवाल पूछ सकता है, सी आई से सवाल पूछ सकता है, थर्ड आपका जो होता है मिक्सर एंड एलिगेशन से सवाल पूछेगा, पूछेगा ही पूछेगा, नो डाउट, ठीक है। टाइम ऑफ वर्क, वर्क से हंड्रेड परसेंट सवाल रहेगा ही रहेगा, ठीक है। ट्रेन एंड स्पीड से सवाल रहेगा ही रहेगा, ट्रेन एंड स्पीड से हो गया आपका, बोट एंड स्ट्रीम से रहेगा, बोट एंड स्ट्रीम से सवाल रहेगा आपका। फिर आपका डिस्काउंट से सवाल रहेगा ही रहेगा, डिस्काउंट से सवाल रहेगा ही रहेगा। फिर आपका परसेंटेज से सवाल रहेगा, ठीक है, परसेंटेज से सवाल रहेगा आपका, परसेंटेज हो गया, डिस्काउंट हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, बोट। अच्छा, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से भी रहेगा, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से भी सवाल रहेगा। तो ऐसे दस सवाल यहाँ से बन के आएंगे, है ना, ऐसे दस सवाल यहाँ से बन के आएंगे। तो ये हो गया क्लर्क का, बहुत ज़्यादा टफ नहीं होगा पेपर, क्लर्क का इस तरह का पेपर होता है। रीजनिंग में भी मैंने जैसे कि बताया ऐसा रहेगा। अच्छा, इनइक्वालिटी का इसमें हो सकता है इनइक्वालिटी एक और ऐड कर लीजिएगा इसमें, इनइक्वालिटी वाला सवाल भी रह सकता है जो कि इजी रहता है ना। इनइक्वालिटी वाला में जैसे होता है इस तरह से आपका रहेगा दिया हुआ डाटा जेड से आपका, ठीक है, इस तरह से आपका डाटा कुछ भी रहेगा। चलिए, कुछ भी डाटा रहेगा तो पूछ लिया जाएगा कि क्या पी पहला ऑप्शन ये रहेगा, सेकंड ऑप्शन रहेगा कि एल से जेड को जा सकते हैं कि नहीं, या पी से क्यू को जा सकते हैं कि नहीं। तो ऐसे सवाल आपको दिखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखिए सवाल तो इसमें इस तरह का इजी ही आएगा, बहुत टफ नहीं आएगा। तो अब देखिए पहला चीज़ की अटेम्प्ट कितना लोग को करना चाहिए, ठीक है, कटअप पे बात तो करेंगे। अगर आप जनरल कैटेगरी से, आप अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप कोशिश कीजिएगा रीजनिंग में तीस से एवं ले जाइए, जो कि चौंतीस, तैंतीस, चौंतीस, बत्तीस, तैंतीस इस तरह से ले जाइए। क्वांट में आप अट्ठाईस, उनतीस, तीस तक ले जाइए जनरल कैटेगरी, जहाँ कि आप बासठ से लेकर, ठीक है, छियासठ तक पहुँचा सकते हैं। इसको पहुँचाइए बासठ कम से कम, छियासठ मैक्सिमम। लेकिन एक्यूरेसी फिर से मैं कह रहा हूँ, एक्यूरेसी में क्वेश्चन को गलत मत कीजिए, क्वेश्चन को गलत नहीं करिए, ठीक है, गलत नहीं करे, क्वेश्चन को गलत नहीं करे, एक भी, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करे। बहुत हुआ, बहुत हुआ तो एक, एक या दो गलती चलेगा, ठीक है, एक या दो गलती चलेगा। कब चलेगा? जब आपका अटेम्प्ट, ध्यान रखिएगा, ये बासठ से पैंसठ में जो मैंने बताया, आपका अटेम्प्ट पैंसठ तक रहा तो चलेगा, बासठ पे बिल्कुल नहीं चलेगा। पैंसठ पर तो एक आधा अटेम्प्ट चल भी सकता है गलत, बासठ पे बिल्कुल नहीं, जनरल कैटेगरी बिल्कुल नहीं चलेगा, याद रखिए हंड्रेड परसेंट यहाँ पे एक्यूरेसी चाहिए। पैंसठ छियासठ अगर आपने कर रखा है, पैंसठ छियासठ कर रखा है तो चलो एक या दो गलती मिस्टेक आपका, ठीक है, मैनेज हो सकता है। फिर बात करते हैं यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी कैटेगरी भी वही है, तीस प्लस लेके जाइए, रीजनिंग में कम से कम बत्तीस तैंतीस रखिए। क्वांट में भी आप पच्चीस प्लस लेके जाइए, छब्बीस सत्ताईस से, जिसमें कि अंठावन से लेकर कम से कम बासठ तक पहुंचाइए, ठीक है, कम से कम अंठावन, एक भी गलत पे नहीं, बासठ पे एक आध गलत मिस्टेक मैं फिर से कह रहा हूँ। ई डब्ल्यू एस की भी सेम चीज़ होगा, जो बत्तीस छब्बीस और अंठावन जहाँ पे आपका कम से कम बासठ तक पहुँचाइए बिना गलती का, आपका अंठावन हो सकता है, लेकिन बासठ पे एक आध गलती हो सकता है, लेकिन अंठावन में एक भी गलती नहीं चलेगा। एस सी कैटेगरी तीस और पॉइंट चौबीस कर लीजिए, कम से कम चौवन से अंठावन लीजिए, जहाँ पे चौवन पे आप बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखिए एक भी गलती नहीं करेंगे, लेकिन अंठावन पे एक आध गलती होता है तब भी आप, आपका हो सकता है जिस स्टेट में कट ऑफ कम जाता है, लेकिन जिस स्टेट में कट ऑफ बहुत हाई जाता है वहाँ पे आपको सचेत रहना होगा इस बात के लिए, ठीक है। एस टी कैटेगरी अट्ठाईस से बाईस कर लीजिए, लगभग पचास से चौवन आप यहाँ पे कर लीजिए, ठीक है, पचास से चौवन कर लीजिए, पचास पे एक भी गलती नहीं होना चाहिए, चौवन पे एक आध गलत चलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको सोच के जा रहे हैं कि गलती नहीं करना। क्या पहला चीज़ आप दिमाग में रखिएगा कि निगेटिव मत कीजिए, ठीक है, निगेटिव बिल्कुल नहीं कीजिए, निगेटिव एक भी नहीं करना है, ठीक है, एक भी नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि निगेटिव वन फोर्थ होता है ना आपका, निगेटिव वन फोर्थ होता है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए इस बार का मैंने आपको बताया सेक्शनल टाइमिंग तो कट ऑफ पिछले बार से कम रहेगा, वो क्या रहेगा यहाँ पे बात करते हैं। जैसे अगर हम बात करते हैं, अगर यहाँ पे हम बात कर लें, जैसे हम बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले हम बिहार की बात करते हैं। चलिए जनरल कैटेगरी अगर आप 64 के आसपास में हैं, ठीक है, यहाँ पे ये सारे के सारे नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है, ध्यान रखिएगा, ये सारे के सारे क्या नॉर्मलाइजेशन मार्क्स होंगे आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, रॉ मार्क्स नहीं है, ये आपका रॉ मार्क्स नहीं है, ठीक है, रॉ आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क्स होगा चौंसठ, बिहार में जनरल कैटेगरी चौंसठ, पैंसठ, छियासठ तक रह सकता है। ओबीसी आपका sixty two, E W sixty, S C आपका फिफ्टी फोर, फोर्टी नाइन के अराउंड रह सकता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश वाले थोड़ा यहाँ पे कट ऑफ हाई जाता है, ध्यान रखिएगा, भले सीट यहाँ होता है ज़्यादा लेकिन फिर भी कट ऑफ लगभग, लेकिन हाँ इस बार है कि सत्तर प्लस नहीं जाएगा। कुछ स्टेट में रेयर में आपके रेयर कुछ स्टेट हो सकते हैं, जैसे कि पंजाब हरियाणा वाले स्टेट हो गए, यहाँ पे कुछ ऐसे स्टेट हुए जहाँ पे सत्तर प्लस जाएंगे, लेकिन सत्तर में प्लस क्या इकहत्तर या बहत्तर जाएंगे, पचहत्तर छिहत्तर नहीं ऐसा जाने वाला है, तो सत्तर प्लस तो इस बार जाने वाला भी नहीं है, याद रखिए पहला चीज़। मध्य प्रदेश छियासठ, वेस्ट बंगाल सिक्सटी सेवन, ये आपका रॉ मार्क्स नहीं है, ध्यान रखिए नॉर्मलाइजेशन में बार बार कह रहा हूँ। आंध्र प्रदेश पचास अगर आप ले आते हैं बिल्कुल यहाँ पे बात बन जाएगा, ठीक है। और गुजरात राजस्थान सिक्सटी नाइन, ठीक है, ये सिक्सटी नाइन लास्ट हो गया, इसके बाद नहीं, ठीक है। Jharkhand sixty eight, Chhattisgarh sixty six, Himachal Pradesh sixty seven, Orissa sixty nine, सारे के सारे ये लास्ट जो है आपके नॉर्मलाइजेशन मार्क्स हैं, ठीक है। तमिलनाडु सिक्सटी, क्योंकि पिछले बार भी कट ऑफ कम रहा है। तेलंगाना, ये दो स्टेट ऐसे तमिलनाडु तमिलनाडु तेलंगाना जहाँ कट ऑफ कम रहते हैं। महाराष्ट्र सिक्सटी फाइव, जम्मू कश्मीर सिक्सटी फोर, और कर्नाटका fifty six, Uttarakhand sixty seven, Punjab sixty four, Kerala sixty five, sixty two, इस तरह से रहेगा आपका general, OBC, A W S, S C, S T, ठीक है। तो इस तरह से आपके कट ऑफ होंगे, ध्यान से इसको देख लीजिए। तो इस बार का कट ऑफ बस ये रहेगा और आगे आपका मेंस का तैयारी करना होगा जिनका प्री क्लियर होगा, तो मेंस में भी आपका सेक्शनल टाइमिंग इस बार निर्धारित है 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के लिए। लेकिन पिछली बार की तरह कट ऑफ आपका यहाँ भी जो होगा, फाइनल जो कट ऑफ होगा वो पिछले बार से कम रहेगा। तो एक बार नज़र डाल लीजिए प्रीवियस ईयर का कट ऑफ क्या रहा था, सभी स्टेट का देख लीजिए। फाइनल कट ऑफ ये क्या है, फाइनल कट ऑफ है जहाँ से इनका सिलेक्शन हो गया, ठीक है। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी सारे कट ऑफ देख लीजिए, ठीक। तो यहाँ पे रहा इस तरह का सारा का सारा कट ऑफ आपको मैंने दिखा दिया। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और चलिए सभी को आपका जो पेपर है, जिनका भी पेपर है उन सभी को ऑल द बेस्ट, ठीक है। अच्छा से पेपर दिया है, नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। आप जितना भी करेंगे वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ करिए। क्वेश्चन कम अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। अटेम्प्ट थोड़े कम कर लीजिए, कम इतना भी मत कीजिए, अटेम्प्ट थोड़े कम चलेगा, थोड़ा कम चलेगा, पर एक्यूरेसी, बट एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। इसमें कोई आप कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, होना चाहिए, ठीक है। तो अटेम्प्ट थोड़ा कम, थोड़ा कम मतलब क्या, अब आप चालीस कर लीजिए थोड़ी होने वाला है, पचास कर लीजिए थोड़ी होने वाला है, जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। इतना से बात नहीं बनने वाला। मैंने आपको बता चुका हूँ, मैं बता चुका हूँ पहले भी कि कितना अटेम्प्ट करना चाहिए और इस बार की क्या कट ऑफ रहेगा और पिछली बार की क्या कट ऑफ थी, दोनों का से आपको यहाँ पे चीज़ें मैंने दिखा दी है। क्या रीजनिंग में आप सिलेबस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, क्या क्वांट में अटेम्प्ट करेंगे, इजी पेपर होता है इसमें, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर इजी टू मॉडरेट रहा तो आपके जो ये कट ऑफ और डाउन होंगे, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए सभी को all the best, thank you very much.